हेलो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ पर सभी बैठकर दिवाली पर चर्चा कर रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। अरे हाँ राधा, दिवाली तो बस सर पर ही है, दो तीन दिन ही रह गए हैं और देखो तो मेरी थोड़ी भी तैयारी नहीं हुई। आखिर मैं क्या करूँ, कहाँ से शुरू करूँ, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। अरे हाँ दीदी, आप सही कह रही हैं, मेरा भी कुछ यही हाल है, मेरा भी थोड़ा भी काम नहीं हुआ। अभी तो घर साफ करना, दिवाली की खरीदारी सब कुछ बाकी है। चलिए हम सब साथ में सब कुछ करेंगे। अरे क्या कहा, तुम्हारी तैयारी भी नहीं शुरू हुई है और मुझे देखो मेरा तो सारा काम हो गया। मैंने दिवाली की शॉपिंग भी कर ली और अपना घर भी सफवा लिया, सब कुछ हो गया है मेरा। <laughs> अरे सच में नेहा, तुम सही कह रही हो। अरे वाह, तुम तो बड़ी फास्ट निकली, देखो तो मेरा तो कुछ भी नहीं हुआ अभी। अरे वाह नेहा दीदी, आपने तो कमाल कर दिया। <laughs> चलिए दीदी, हम भी अपना काम शुरू कर लेते हैं वरना बहुत देर हो जाएगी। अरे हाँ राधा, ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। चलो एक काम करते हैं, हम पहले अपना दिया सजा लेते हैं। अरे हाँ दीदी, आपने सही किया, ढेर सारा दिया बनाना पड़ेगा, आखिर पूरे घर को जो जगमगाना है। <laughs> और वैसे भी बच्चों की दिवाली तो शुरू भी हो गई। अरे हाँ राधा, वैसे बच्चे हैं कहाँ पर, उनकी आवाज तो सुनाई दे रही है। अरे दीदी यहीं पर तो बैठे हुए, देखिए ये सब तो अभी से पटाखों के साथ खेलने लगे, पता नहीं दिवाली में क्या हाल होगा। <laughs> और यहाँ सारे बच्चे पटाखों से खेल रहे होते हैं। देखो देखो दोस्तों, मैं कितना सारा पटाखा लेकर आया हूँ। बताओ बताओ, किसी के पास इतने सारे पटाखे हैं क्या? लेकिन देखो मेरा दिल कितना बड़ा है, मैं अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए आया हूँ। ये देखो कितना सारा है। अरे हाँ राहुल, तुम तो बहुत अच्छे हो, लेकिन देखो तो इन टोकरियों में बिल्कुल भी पटाखे नहीं है, बहुत कम कम है। अरे हाँ चिंकी, तुम सही कह रही हो, दुकान वाले हमारा दिवाला निकाल रहे हैं, देखो तो कितना कम कम पटाखे दे रहे हैं। अरे लेकिन मेरे पास एक आइडिया है, चलो चलो हम इन सबको ग्लू से चिपका देते हैं और लंबा सा पटाखा तैयार कर लेते हैं, क्यों? अरे हाँ राहुल, ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। <laughs> ये तो पटाखा भी बहुत ही लंबा हो जाएगा और देर तक फूटेगा। हाँ हाँ, बड़े पटाखा बड़े पटाखा, ये ये। अच्छा रुको, मैं अभी मम्मी से गम मांग कर लाती हूँ। <laughs> मम्मी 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 सुनिए, मम्मी मम्मी। अरे अरे सोनम, क्या हुआ क्या हुआ, क्या चाहिए? अरे मम्मी थोड़ा सा गम दीजिए ना, गम चाहिए। क्या कहा गम? मेरे पास तो सिर्फ खुशी है, खुशी चाहिए तो बोलो, मैं खुशी दे दूंगी अभी। अरे क्या मम्मी आप भी मजाक कर रही हैं, मुझे वो ग्लू चाहिए। <laughs> अरे मुझे भी पता है सोनम, मैं तो मजाक कर रही थी। अरे नहीं नहीं, ये बच्चे जरूर कुछ शरारत सोच रहे होंगे, मत देना इन्हें। अरे नहीं दीदी, बच्चे कुछ क्रिएटिव कर रहे होंगे, मैं दे देती हूँ, कोई बात नहीं, अभी लाती हूँ सोनम। और यहाँ राधा ग्लू लाने के लिए जाने लगती है। अरे यहीं कहीं पे तो रखा था श्याम के पापा ने, हाँ ये रहा, ये लो सोनम, ग्लू मिल गया मुझे।
ये लो, अच्छे से इस्तेमाल करना, बस अपना हाथ मत चिपका लेना। <laughs> थैंक यू राधा आंटी, आप बहुत अच्छी हैं। हाँ हाँ ठीक है, लेकिन हाँ श्याम से दूर रखना, वो पूरा ग्लू खा लेता है, ठीक है ना। चलो अब जाओ मजे करो। थैंक यू आंटी, आप बहुत अच्छी हैं। <laughs> चलो चलो जाती हूँ। अरे देखो तो बच्चे कितने खुश हैं। <laughs> अरे राधा, लेकिन तुम्हें ऐसे ग्लू नहीं देना चाहिए था, पता नहीं इन लोगों के दिमाग में क्या क्या सोचता है। ये देखो राहुल, मैं ग्लू लेकर आ गई। चलो चलो सबको चिपकाते हैं, मजा आएगा। अरे हाँ तुमने सही कहा। और यहाँ पर सारे बच्चे पटाखों को चिपकाने के लिए एक साथ निकाल लेते हैं। चलो चलो इनको एक साथ चिपकाते हैं। <laughs> चलो बहुत ही ज्यादा मजा आएगा। ये लो राहुल, देखो इतना सारा पटाखा है हमारे पास, इन सबको हम जोड़ देते हैं एक के साथ। अरे हाँ सोनम, उसी टाइम का तो मैं इंतजार कर रहा हूँ। <laughs> बहुत मजा आएगा। और यहाँ सारे बच्चे पटाखों को एक के साथ एक जोड़ रहे होते हैं। ये थोड़ा सा पटाखा यहाँ पर चिपका देता हूँ। अरे वाह देखो तो कितना लंबा पटाखा तैयार हो जाएगा। अरे वाह देखो तो, चलो चलो थोड़ा और लगाओ। अरे वाह कितना लंबा पटाखा हो गया, हमारे पास तो और भी है। चलो चलो बाकी सब भी चिपका देते हैं। अरे हाँ चलो चलो चिपकाते हैं। ये वाला मैं लगाऊंगी, ठीक है ना। वाह बहुत ही मजा आएगा। <laughs> सोचो तो हमारे गन में कितने सारे पटाखे हो जाएंगे। <laughs> अरे हाँ चिंकी, ढेर सारे पटाखे हो जाएंगे और फिर उन्हीं पटाखों में तुम्हारे ऊपर फोड़ूंगा, मजा आ जाएगा। <laughs> चलो चलो चिपकाते हैं। अरे राधा वो देखो बच्चे क्या कर रहे हैं। अरे दीदी देखिए तो पटाखों के साथ कुछ कर रहे हैं, लेकिन क्या? अरे हाँ देखो तो इतना दिमाग पढ़ाई में लगा लिया होता तो आज कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाते। <laughs> अरे हाँ नेहा तुम सही कह रही हो। <laughs> ये बात तो बिल्कुल सही है। अरे वाह देखो तो कितना मोटा बंडल तैयार हो गया। चलो चलो राहुल, बाकी सबको भी हम इसी में जोड़ देते हैं तो और भी लंबा हो जाएगा। चलो चलो जोड़ते हैं। अरे हाँ सोनम क्यों नहीं। अरे हाँ चलो चलो जोड़ते हैं। हाँ हाँ ठीक है राहुल, तो चलो बाकी के पटाखे भी जोड़ देते हैं। अरे हाँ हाँ सोनम क्यों नहीं, ये लो ये लो, चलो चलो जोड़ते हैं इसे भी। चलो चलो शुरू करते हैं। अरे हाँ चलो लगाते हैं इसको। हम सब इतना मेहनत कर रहे हैं तो हम सब मिल बांट कर खेलेंगे मजे से, क्यों है ना सोनम। और यहाँ पर बच्चे सारे पटाखे के डब्बे खाली कर देते हैं। अरे वाह देखो तो कितना मोटा पटाखे का बंडल तैयार हो गया, ये तो दिवाली तक नहीं खत्म होगा। क्यों दोस्तों मैंने सही कहा ना? हाँ हाँ चलो चलो डालते हैं, गन में डालो इसे। अरे हाँ हाँ ठीक है, रुको मैं अभी डालता हूँ। अरे वाह देखो तो कितना सारा तैयार हो गया, मजा आएगा इसके साथ खेलने में। <laughs> चलो चलो राहुल डालो, जल्दी से डालो इसे गन में, चलो चलो। अरे हाँ डालो डालो गन के अंदर डालो इसे। ये ये पटाखा पटाखा।
अरे हाँ हाँ दोस्तों क्यों नहीं, चलो मैं इसे गन के अंदर फिट कर देता हूँ, फिर मजे से पटाखे फोड़ेंगे। ये मेरा बंदूक खुल गया, चलो अब इसके अंदर मैं डाल देता हूँ। और यहाँ पर राहुल पटाखों को गन के अंदर डालने लगता है। अरे वाह देखो तो ये तो मुझसे उठाए भी नहीं उठ रहा, चलो अब इसके अंदर मैं फिट कर देता हूँ अच्छे से, फिर तो बड़ा ही मजा आएगा खेलने में। हो ये बस हो गया, चलो चलो अब मैं इसे बंद कर देता हूँ। देखो दोस्तों तैयार हो गया। ही ही ही, चलो बताओ अब किससे शुरू करूँ, किसको पटाखे का मजा चखना है, चलो बताओ जल्दी से। चलो सोनम तुम्हारे से शुरू करते हैं। हो, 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 अब तो बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। अरे सब तुम क्या कर रहे हो, हम तो साथ में खेलने वाले थे। अरे सब मत करो। अरे राहुल तुम तो सच में बहुत ज्यादा बेईमान हो, तुमने कहा था हम सब मिल बांट के खेलेंगे, अब तो तुम हमारे ऊपर ही गन तान रहे हो, ऐसा नहीं चलेगा। ये लो ये लो ये लो, मजा आ रहा है ना, ये लो ये लो और लो। तुम लोग एक नंबर के बुद्धू हो, मैंने तुम सबको उल्लू बनाया। हो, ये लो ये लो और लो पटाखे। अरे नहीं राहुल रहने दो, हमें डर लग रहा है, बस बस रहने दो। अरे नहीं, अरे ऐसे कैसे, अरे चलो भागो जल्दी भागो, ये तो हमें नहीं छोड़ेगा, जल्दी भागो। अरे अब हम क्या करें, बस बस रहने दो, हमें डर लग रहा है। चलो चलो दोस्तों भागो भागो जल्दी भागो। अरे हाँ भागो मम्मी, बचाओ बचाओ मम्मी। अरे ये सब क्या हो रहा है बच्चों, तुम सब ऐसे क्यों भाग रहे हो? अरे हाँ ये सब क्या हो रहा है? चंदा आंटी, चंदा आंटी बचाइए। अरे राधा आंटी हमें भी बचाइए जल्दी से, देखिए राहुल हमारे ऊपर पटाखे फोड़ रहा है, बचाओ बचाओ। हाँ हाँ बचाओ बचाओ बचाओ। अरे क्या कहा राहुल ऐसा कर रहा है? अरे राहुल रुक जाओ, तुम ऐसा नहीं कर सकते हो, रुको रुको बच्चे डर रहे हैं। अरे कहाँ पर गए ये लोग, कहाँ पर छुप गए? अरे बाहर तो निकलो। अरे आंटी लोग आपने देखा क्या ये सब कहाँ पर गए? अरे राहुल ये बहुत ही बुरी बात है, चलो हटाओ पटाखा यहाँ से, जाके घर पर फोड़ो। अरे हाँ राहुल जाओ यहाँ से, जाओ तुम। अरे लगता है राहुल की मम्मी से शिकायत करनी पड़ेगी। अरे आप सबके भी रुको मैं अभी बताता हूँ, ये लो ये लीजिए ये लीजिए, आप सबको भी थोड़ा सा पटाखे का मजा चखाता हूँ, ये लो ये लो ये लो। अरे अरे राहुल ये सब क्या कर रहे हो, डर लग रहा है, लेके जाओ बेटा यहाँ से, यहाँ पे मत फोड़ो, हटाओ हटाओ इसे हटाओ। अरे आंटी ये, अरे अरे राहुल रहने दो रहने दो, मुझे बहुत डर लगता है पटाखों से। देखो तो ये दिवाली में क्या करेगा आखिर, अभी ऐसा हाल है तो। अरे राहुल बहुत हो गया, अब रुक जाओ रुक जाओ, हमें डर लग रहा है। अरे राहुल ऐसा नहीं करते हैं, गंदी बात है, बच्चों को पटाखों से ऐसे नहीं खेलना चाहिए, ये बहुत ही बुरी बात है, रुक जाओ रुक जाओ। अरे राहुल रहने दो, हमें डर लग रहा है, बस करो। अरे राहुल रहने दो, भले ही से कोई नुकसान नहीं है लेकिन हमें डर लग रहा है, रुक जाओ तुम। रुको मैं तुम्हें अभी बताती हूँ, रुको मैं आ रही हूँ, रुक जाओ। अरे वाह मजा आ रहा है। अरे आंटी आप यहाँ पर क्यों आ रही है, जाइए इसे जाइए, जाओ, रुको रुको अब तुम्हें बताती हूँ, रुक जाओ। दो बंदूक यहाँ पर दो, मुझे दो। हैं? तुम्हें समझ में नहीं आती है क्या बात, तुम इतने भी छोटे नहीं हो। अभी तो तुम रुक जाओ, तुम्हारी मम्मी से मैं अभी शिकायत करती हूँ। अरे नहीं नहीं आंटी मुझे माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए प्लीज। रुको मैं तुम्हारा बंदूक अभी छत पर फेंक देती हूँ, राधा मैं फेंक देती हूँ तुम्हारे छत पे, ठीक है ना, बाद में तुम उतार लेना। ये बस हो गया।
अरे वाह दीदी, आपने सच में बहुत ही अच्छा किया। अब मजा आया ना राहुल, अब बताओ क्या करोगे? अरे वाह मम्मी, इसके साथ ऐसे ही होना चाहिए, हमें कितना ज्यादा डर लग रहा था फिर भी नहीं रुका। और तुम राहुल यहाँ पर आओ, तुम्हारी मम्मी से मैं अभी शिकायत करती हूँ। अरे अरे आंटी छोड़ दीजिए, कान दर्द कर रहा है मेरा। हाँ तब किया, यही होना चाहिए। चलो तुम्हारी मम्मी के पास मैं तुम्हें अभी लेकर चलती हूँ, चलो चलो। ये ये बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ है। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you for watching.